हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग GK/GS से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, Jens Stoltenberg is the current chief secretary general of which organisation? बताइए, जेंस स्टोल्टेनबर्ग जो हैं ये करंट सेक्रेटरी जनरल कौन से ऑर्गेनाइजेशन के हैं? W T O, F A O, NATO या फिर I L O? ये हैं नाटो के, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। और अगर बात करें कि नाटो में टोटल कितने मेंबर्स हैं, तो नाटो में टोटल 31 मेंबर्स हैं। और इसकी स्थापना कब हुई थी? फोर्थ ऑफ अप्रैल 1949 में, ठीक है, और 31 मेंबर्स हैं, याद रखिएगा नाटो के। Who has launched the Gaon Chalo Abhiyan in New Delhi? बताइए, दिल्ली में गांव चलो अभियान जो है ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? जेपी नड्डा, अमित शाह, अरविंद केजरीवाल या फिर नितिन गडकरी? बताइए, गांव चलो अभियान इन दिल्ली, जेपी नड्डा। अगला क्वेश्चन है, who has released his autobiography titled Time Spent Distance Travelled? बताइए, किसके द्वारा ये ऑटोबायोग्राफी जो है रिलीज की गई, Time Spent Distance Travelled? Shashi Tharoor, Shivraj V Patil, Vinayak Rao या फिर एन वी रमन्ना? किसके द्वारा रिलीज की गई? ये की गई Shivraj V Patil, option number B. अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as the first woman chief secretary of Uttarakhand? बताइए, उत्तराखंड की पहली महिला चीफ सेक्रेटरी के रूप में किनको अपॉइंट किया गया है? रेखा शर्मा, शांति स्वरूप, राधा रातुरी या फिर कुसुम भारद्वाज? देखिए, पहली वुमेन चीफ सेक्रेटरी उत्तराखंड की कौन बनी है? Radha Raturi, option number C. Poosam festival is mainly celebrated in which state? बताइए, पूसम त्योहार मेनली कौन से राज्य में मनाया जाता है? देखिए, पूसम फेस्टिवल आपके तमिलनाडु में, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, who is the author of the book Pranab my father a daughter remembers? बताइए, इस बुक के ऑथर कौन है? Pranab my father a daughter remembers. Nilanjana Gupta, Tripti Sharma, Shweta Tiwari या फिर Sasmita Mukherjee? Sasmistha Mukherjee, option number D. अगला क्वेश्चन है, in which state Chapanala waterfall is located? बताइए, निम्नलिखित में से कौन से राज्य में आपका चापानाला झील है?
चापानाला वाटरफॉल ये आपके भाई कहाँ पे है? असम में है, ठीक है। Who has been appointed as the director of Rashtriya chemical and fertilizers? बताइए डायरेक्टर के रूप में किनको अपॉइंट किया गया है राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स का डायरेक्टर? विवेक शर्मा, रितु गोस्वामी, निर्मला देवी या फिर Sheela Pallikal. Option number B Ritu Goswami. When was international customs day celebrated? बताइए इंटरनेशनल कस्टम्स डे कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल कस्टम्स डे की बात करें तो twenty six of January. Next question है, in which of in which of the following years was the air transport launched in India? बताइए भारत में पहली बार मतलब किस वर्ष शुरुआत की गई थी एयर, जैसे कि एयर ट्रांसपोर्ट की, ये आपको बताना है। हवाई जहाज कब चलना शुरू हुआ था भारत में? 1911। Which national park in India is known for its population of Royal Bengal tiger? और ये नेशनल पार्क कहाँ है आपका, कौन सा स्टेट में है? ये भैया आपका है वेस्ट बंगाल में। रॉयल बंगाल टाइगर के लिए कौन सा नेशनल पार्क फेमस है बताइए? Option number D Sundarban. Next question है, which state launch Nand Baba milk mission? बताइए नंद बाबा मिल्क मिशन जो है ये कौन से स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया? Nand Baba milk mission, option number D Uttar Pradesh. अगला क्वेश्चन है, what is the theme of world wetlands day 2024? बताइए वर्ल्ड वेटलैंड्स डे 2024 का थीम क्या है? अभी रिसेंटली 2 फरवरी को जो है सेकेंड ऑफ फरवरी को मनाया गया है वर्ल्ड वेटलैंड्स डे, तो आपको बताना है कि इसका थीम क्या था। ऑप्शंस हैं, ऑप्शंस में नहीं पढ़ूंगा, आप खुद पढ़ लो ऑप्शंस, ठीक है। देखिए वर्ल्ड वेटलैंड्स डे का थीम था वेटलैंड्स एंड ह्यूमन वेलबींग, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, how many Ramsar site does India have after adding 5 new ones in 2024? बताइए 5 नए रामसर साइट्स जुड़ने के बाद भारत में अभी टोटल कितने रामसर साइट्स हैं? देखिए पहले 75 था तो 5 जुड़ गए तो कितने हो गए, 80 रामसर साइट्स हैं अभी, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, which part of the Indian constitution deals with the directive principle of state policy? बताइए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा पार्ट जो है ये directive principle of state policy से डील करता है? Part third, part four, part five या फिर पार्ट सेवन? बताइए which part.
ये आपका option number B part four. अगला क्वेश्चन है, which of the following countries have an unwritten constitution. बताइए निम्नलिखित में से कौन सी देश की अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, अलिखित संविधान। देखिए नेपाल, इंडिया एंड यूएसए, ये तीनों का जो है ना ये रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, लेकिन यूएसए का अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Rengma and Zeliang dance form is related to which state. बताइए Rengma and Zeliang dance form जो है इसका संबंध कौन से राज्य से है? Rengma and Zeliang dance form आपका रिलेटेड है option number B Nagaland. Next question है, Devvrat Chaudhary is related to which musical instrument. बताइए देवव्रत चौधरी जो हैं इनका संबंध कौन सी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से है? सितार, सरोद, वीणा या फिर संतूर। देवव्रत चौधरी की बात करें तो ये आपके ऑप्शन नंबर ए सितार से रिलेटेड है। Which university launch its own satellite. बताइए कौन सी यूनिवर्सिटी ने अपना पहला ओन सैटेलाइट जो है यह लॉन्च किया? D U, A M U, J N U या फिर बी एच यू। बताइए which is the first university who launch its own satellite. ये भैया आपका option number B Aligarh Muslim University A M U. And this is the last question, which company became India's first iPhone manufacturer. जैसे आईफोन, आईफोन का पहला स्टोर है ना, ये आईफोन से क्वेश्चन आता है, तो ये आपका आईफोन का पहला स्टोर मुंबई में खोला गया। अब क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, कौन सी कंपनी ने जो है आईफोन बनाने का काम स्टार्ट किया है भारत में? बताइए, रिलायंस, महिंद्रा, टाटा ग्रुप या फिर Adani group. Option number C Tata group become the first company जो है आईफोन बनाना स्टार्ट किया है। ठीक है, तो I hope video आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी और हमारे चैनल पर आप नए हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।